दोस्तों आज किस वीडियो के इंदर में आपको बताऊँगा domain के बारे में तो basically जो domain होता है कोई सी भी आप अपनी website अगर create करते हैं चाहे अपनी personal website हो चाहे वो professional website हो तो इसके लिए आपको एक domain जो है वो गमपसर ही होता है लेना बिना domain के आप कोई सी भी website create नहीं कर सकते तो यहां पे मैंने अभी अपना जो domain है वो go daddy से लिया हुआ है और मेरा जो domain है यानि की मेरे store का जो नाम है ssdigitalindia.com तो मेरा जो store है जैसे मैं याप एक नाइटेव के अंदर मैं अपने store को open करता हूँ तो जैसे www.ssdigitalindia.com तो यह जो domain है यानि की आपने जब भी किसी भी address वार पर जब आप यह type करते हैं www.ssdigitalindia.com और मैं जैसे ही enter की press करता हूँ तो अभी आप देखेंगे कि मेरा यह store open हो जाता है तो यहाँ पर यह होता है कि यह जो domain है यह domain ssdigitalindia.com एक domain हुआ और domain के साथ ही जब यह website की जो designing होती है यह एक अलग platform होता है यानि web hosting जो होती है उसके तुरू यह designing इसके अंदर होती है तो यह यहाँ पर जो domain होता है यानि domain एक अलग company प्रोवाइड करती है और web hosting भी आप अलग company से ले सकते हैं जिस किसी भी company से आप लेना चाहते हैं तो यहाँ पर मैं भी बात करता हूँ domain की यानि जो मेरा domain है ssdigitalindia.com की तो जब कोई भी आपको अगर नया domain purchase करना होता है तो आप GoDaddy पे जाके direct यहाँ पे find your perfect domain यानि कि जो भी store आप create करना चाहते हैं तो वो store जिस किसी भी नाम से आप रखना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पे search करेंगे अगर वो domain available होगा तो आपको नीचे उसकी list आजाएगी और list के साथ ही उसके charges आपको देखने को मिलते हैं तो यहाँ पे भी starting के अदर होता है कि GoDaddy पे आपको domain अगर purchase करना चाहते हैं तो 499 yearly आ तो जैसे मैं यहाँ पे करता हूं search domain तो अब आप देखेंगे कि यह जो domain है यह already क्योंकि मैंने purchase किया हुआ है तो यहाँ पे इसका close का symbol आ गया और यहाँ पे आप देखेंगे कि great alternative यानि कि अगर आप दूसरा domain लेना चाहते हैं तो वो domain आप यहाँ पे ले सकते हैं ssdigitalindia.in यानि कि यह domain आप इसमें purchase कर सकते हैं जो कि यह भी available है तो मुझे भी domain purchase नहीं करना लेकिन अब यहाँ पे आप देखेंगे कि मेरा जो domain domain purchase करना है यानि कि इस तरह के कोई domain है जो की purchase करके रख लेते हैं बहुत से जो person होते हैं जो की domain को purchase करके रख लेते हैं और वो domain purchase करने का उनका मकसद यह होता है कि उनका वो sell out कर सके अपनी high price पे तो यहाँ पर अभी आपके अपने domain की अगर value आपको check करनी होती है तो वो आप value कैसे check करेंगे वो चीज भी मैं आपको इसके अंदर बताऊँगा लेकिन इससे पहले मैं थोड़ी से आपको यहाँ पर बता देताऊँगी जो इस तरह की जो services होती है यानि किसी ने domain अगर लिया हुआ है और आगर आपको अपना नया domain अगर purchase करना होता है तो यहाँ पर गोडेडी की और से इसमें broker service की जो fees होती है वो 5,250 रुपे है और इसके साथ ही 20% इसका commission भी आपको अलग से pay करना होगा जब successfully जो domain आपके नाम से transfer हो जाता है तो अब यहाँ पर जब मैं इस पर click करता हूँ she how पे तो यहाँ पर पूरा process दिया गया है कि इसके अंदर आपको क्या करना होता है कि यह जो brokerage की services होती है जो domain जिसका होता है उस owner से contact करते हैं और contact करने के साथ ही जो bargaining होती है यानि कि जो rate plus और minus का जो भी होता है वो सारा सब कुछ होने के बाद जब आपको domain की जो charges होते हैं उसके अलावा आपको 20% extra इसमें commission इनको देना होता है तो यह जो इनके services के charge है यह charges जिसके अंदर है 5,249 और plus इसमें commission यानि कि इसमें जो 20% जो commission होता है वो भी आपको इनमें दे मनलब देना होता है तो यह चीज़े जो तो होती है कि जो domain औरड़ी किसी ने purchase किया हुआ है उनके लिए कि अगर आपको वो domain की requirement होती है तो यह आप कुछ extra pay करके उन domain को आप ले सकते हैं मैं 100% नहीं कहता है लेकिन mostly 70-80% जो है domains आपको easy way में मिल जाते हैं लेकिन इसके लिए आपको थोड़ा सा extra pay करना होता है payment तो अब यहाँ पर मैं अपने domain के अगर आपको value दिखाता हूँ कि मेरे अभी इस domain की current value क्या है तो इसके लिए यहाँ पर मैं क्लिक करता हम यहाँ जो my product है इससे ओड़ynı को अयदर को में यहाँ आपको अपना दिखा देता हूँ domain मैं तो यहाँ पर jjo gotaddy के अंदर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर जो ethical पर् Neptune मेने अब इसको मेने अपना domain और्छिश किया था 2016 के अंदर तो अभी आप देखेंगे कि मेरे डोमेन की जो value निकल के आ जाती है वो यहाँ पे निकल के आ रही है 829 डोलर यानि कि 839 रुपे मेरे इस डोमेन की अभी current value है यानि अगर इसको मना जाएगी मैं इसमें इसको अगर sale करता हूँ तो जो 839 डोलर है इसकी अभी current price क्या होगी वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ डोलर टू इंडियन रुपीज और यहाँ पे मैं करता हूँ 829 तो यहाँ पर अभी मेरे जो डोमेन है इसकी value निकल के आ जाती है 68142 यानि अभी जो गोडेडी की तरफ से इसकी value लगी हुई है वो लगी हुई है 68000 यानि कि अगर मैं अपने domain को अभी sale करता हूँ तो यह मेरे ओंपर depend करता है कि मैं इस domain को जो मेरा ssdigitalinia.com का domain है अगर sale करना चाहूँ तो इसकी value यहाँ पे 839 डोलर है इससे मैं अप में भी इसको sell out कर सकता हूँ यह मेरे ओंपर depend करता है लेकिन GoDaddy की तरफ से जो इसकी value भी है वो है 839 डोलर तो अब यहाँ पे इस तरह से कोई भी domain अगर आप purchase करना चाहते हैं GoDaddy के थूर तो आप easy way में इसके अंदर purchase कर सकते हैं पर्चेस करके जो जो domain आपको लगता है कि in future के अंदर इनकी जो price है वो increase होगी तो increase होने के साथ ही ऐसे domain को आप sell करके भी अपना एक अच्छागासा profit कमा सकते हैं तो यहाँ पर मैंने अपना एक ही domain purchase कर रखा है इसके लावा मुझे भी कोई दूसरे domain के भी requirement नहीं है तो इस वज़े से मैंने केवल अपने एक domain था जो की मैंने purchase कब किया था 2016 के अंदर मैंने इसको purchase किया था और इसको approach 8-9 साल होगे और 9 साल के अंदर इसकी value आप देखेंगे यहाँ पे 839 डोलर है तो इस तरह से दोस्तों कोई भी domain अगर आप purchase करना चाहते हैं तो purchase करके केवल आपको yearly कुछ payment आपको pay करना होता है और pay करने के साथ ही उसके पाद जब भी किसी आप domain को अगर sale करते हैं तो जो आपने yearly pay करते हैं उससे कई दूगुना तीगुना और कई कई तो आपको 10 गुना तक की payment आपको उसके अंदर profit आपको मिल जाता है तो इस तरह से आप domain को जो है go daddy है या इसके अलावा कोई other जो platform होते हैं उससे भी आप अपना domain को sale and purchase भी आप कर सकते हैं तो ये के process था दोस्तों की जो domain के बारे में मैंने आपको बताया कि exact जो domain की मेरी क्या value है और इसके साथ ही कोई नया domain अगर आप purchase करते हैं तो starting के अंदर काफी कम charges इसके होते हैं और जैसे जैसे domain आपको popular हो जाता है तो उसी के साथ में इसकी value भी बढ़ जाती है तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई तो इसे like और share जरू कोई हो मेरे चले को subscribe करना ना भूले